इसको गनाने के लिए अम्रुक चाहिए ब्लू, यलो और ब्लैक चाट पेपर और कुछ पर्पल पेपर, डिजाइन सीजा, सिम्पल सीजा, कटा, ग्लू, डबल सादे टेप, ठिक डबल सादे टेप और यूज़़ अब अम्रुक यलो कलर का चाट पेपर लेके जिसका सेंटिमेटर एं 36 by 36 सेंटिमेटर और एसे 9 स्कुयर बनाएगे, एक स्कुयर का मेजरमेंट है 12 by 12 सेंटिमेटर और पिर बाद में यह जो 4 कॉर्णलर का स्कुर्ण है, इसको सीजर की मतब़त से इस तरीके से कर देगे, चारो साइट और इसको ऐसे उठाके फोल कर अब आपका स्क्वेर शीक बॉक्स स्टेप होता है सब तरफ से सखत लेना अब आपको ब्लू कर दर का ये पेपर लेना जिसका है 40 x 10 cm और इसे चार स्क्वेर बनाना है जो है 10 x 10 cm और इसको कट करने के बाद फोल्ड कर लेना है एक साइक्टिन इस तरह के से और फिर बाद में एक ब्लैक कलर का पेपर लेना है जो है 9.5 cm x 9.5 cm और फिर बाद में इसमें 0.5 cm और उपर से 1 cm और नीचे से 1.5 cm लेके पीछ में स्क्वाइर बनाता है और फिर बीच का स्क्वाइर कट करने के बाद यह इस तरह के से तिखेगा अब इसको प्लू से चिपता देगे अब अंदर साइट के लिए हम लोग यलो दो और एक परपल लेगे पेपर जिसका सेंटीमेटर है 9.5 x 9.5 cm और एक एक यलो को इधर इधर चिपका देगे इसको चिपकाने के बाद मिन्यंस का आइस लेगे और इसको चिपका देगे और फिर स्माइले फेस बना देगे और यहाँ पर फोटो चिपका सकते हैं अब इसके इधर इस तरह परपल कलर का लेके और इसको चिपका देगे और यह ब्लैक कलर का हैड लेगे और उपर चिपका देगे और इसको आई लेगे तो यह इस तरह के से बन जाएगा अब आप इसमें इसको चिपका देगे अब हम दो ब्लू कलर का पेपर लेगे जो है 22 by 11.5 cm और इसको हाफ में फोल्ड कर देगे फिर बाद में गेलो कलर का पेपर लेगे जो है 20.5 cm by 11.5 cm इसको भी हाफ फोल्ड कर देगे फिर बाद में दोनों तरफ से 15 cm छोड़के यहां पे 3.5 cm हाइट लेगे और बीच में 9.5 cm लेगे और यह ऐस तरफ से कट कर देगे और इसको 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 फोल्ड कर देगे अंदर साइड इसको लेदे लेगे तो आपका यह उठ चाएगा और अब इसको इसके अंदर चिपका देगे तो इस तरीके से हो जाएगा अब हम लोग इस तरीका का बना के इसको चिपका देगे और मिन्यन लेके और दो मिन्यन और ऐसे ऐसे चिपका देगे कि इस तरह के से मिटमें को चक्ता देखेंगे अब हम दो टाइप का बलून लेगे चुछ इसको डेकोरीट करने के लिए मैं इदर चिपका रही हूँ अब बाहर के लिए अब ब्लाट स्ट्रिप और एक मिनियन का आइस लेगे बाहर के लिए और इसको चक्ता देगे और इदर हैपी बड़ी करके लिख लेगे यह इसकर किसो हो जाएब और अब इसको इदर चित्का देगे अब ग्लू कलर का पेपल लेगे जोगे 11 बाइ 11 सेंटीमिटर और इस तरफ से 0.5 सेंटीमिटर लेगे और इसको फोल्डर देगे इसको decorate करने के लिए black strip लेगे और मिनियन का इसे लेगे और चित्का देगे अब हाट्षिप यळ्लो और परपल को cut कर लेगे और इसको minion के faces से decorate कर देगे और इसको फिर ठ्रेट से बाढ देगे इस तरह किसे फोल्डर करके ठ्रेट से बाढ देगे इसमी इस तरीके से बाल देगें आपको इसमी चितकाईगें आपको इसमी चितकाईगें इसमी बाल देगें अब इसको ब्लू चार्ट पेपर में करना है जो है 10 cm by 5 cm चारो कॉर्णर से 11 cm ले लेगे और फिर बात में जो बीच में रेक्टेंगल बनेगा इसमें ऐसे सेमी सर्कल टाइप बना देगे जो मिन्यन का पॉकेट होगा और फिर इसे कट कर देगे तो ये इस तरीके से देखेगा अब हम लोग जो लिए थे 11 cm नीचा और तोनों कॉर्णर से इससे फोल्ड कर देगे और फिर बात में इसका मिन्यन का ये सब बना देगे दो येलो और एक पर्पर लेगे जिसका सेंटीमेटर है 8 cm by 7 cm और फिर बात में इसमें मिन्यन का फेसेस बना देगे अब मिन्यन का पॉकेट लेगे और इसको चिक्ता देगे और ये फिर इसके अंडे डाल देगे अब आपको मिन्यन के चार फेसेस लेना है जिसका मिन्यन सेंटीमेटर 17 cm 11.8 cm और 12 cm इसके ट्रियंगल को लेगे और इसके उपर चिक्का देगे इस साइड साइड कॉंड तो ये इस तरीके से दिखेगा अब ब्लू कलर का ये लेगे जोए 11.5 cm और 11.5 cm का देगे अब ऐसा ब्लू कलर का दो सरकल लेगे और 4.5 cm और इसको का देगे उपर और नीचे से दोनों तरब से अब इसको डेकोरेट करने के लिए इधर मैं मिल्यन का ये बनाई हूँ फोटो और वाइट कलर का तीन स्ट्रिप्स लेगे और इसकी मदर से इसको चिपकाएगे अब इसको ऐसे चिपका देगे पाइट स्ट्रिप्स से सपोर्ट के लिए तो यह आपका ऐसे बन जाएगा अब इधर मैंने एक बलून टाइप ऐसे कुछ बनाया है और इसके पीछे डबल सैड़ेट टेप चिपकाके इसको इसके आगे लगा देगे आप नीचे डेक आपको अगर नीचे डिकोरेट चाहिए तो ऐसे आप ब्लू कलर का सरकल करके नीचे डेकोरेट कर सकते तो यह आपका केक हो गया अब इसका बॉक्स बनाएगे उपर का कवर बॉक्स का कवर बनाने के लिए 20 बैट 20 सेंटीमेटर लेगे और 44 सेंटीमेटर कॉर्णर से ले लेगे और यह यह पार्ट कट कर देगे सीजर से अब इसके उपर डबल साइड एक टेप चिपका के इसको चिपका देगे पॉटक का बैब इसको डेकोरेट करने के विए ब्लू लिया पर टैन पर इसके ऊपर चितपका देगे और यहां पर ब्लैक स्ट्रिप चाध मन्यों का आई के यहां पर ऐसे उसको चितपका देगे अब इसके बॉड़ी के लिए 8 x 12 cm लेगे और उपड़ से 1 cm छोड़ देगे और फिर बाद में पेंसिल से इसका पॉकेट बनाएगे और फिर इसको कट कर देगे, दोनों तरफ पाएगे कट करने के बाद यह ऐसा दिखेगा, अब इसको इदा चिपका देगे और फिर चिपकाने के बाद इसका मिन्यन का एक मूँ बना देगे और इसके उपड़ ऐसे चिपका देगे तो यह चिपकाने के बाद इस तरीके से दिखेगा ओप आपने के बाद का बाद